पिछले दिनों sonakshi sinha के अपार्टमेंट के सेल होने की खबरों ने पूरे सोशल मीडिया पर तहलका मचा कर रख दिया, लेकिन उसके पीछे की हकीकत किसी ने नहीं बताई। इसलिए हम आपके लिए लेकर आए हैं पूरे बी टाउन की रिपोर्ट कि शादी के जस्ट बाद क्यों सेल करना पड़ा sonakshi को अपने अपार्टमेंट और उनके अलावा और कौन-कौन से Bollywood सेलेब्स तैयारी में अपना घर शिफ्ट करने की, और क्या Bollywood में फ्लॉप होती फिल्में इस शिफ्टिंग का कारण है या माजरा कुछ और है, जानेंगे इस वीडियो में। शिफ्टिंग की तैयारी में बैठे सबसे पहले कपल में नाम आता है alia bhatt और ranbir kapoor का, जो बांद्रा में अपने अंडर कंस्ट्रक्शन बंगले में शिफ्ट होने की तैयारी में हैं। उनके इस बंगले का नाम रणवीर की दादी के नाम पर कृष्णा राज रखा गया है। रणवीर और आलिया को कई बार इस कंस्ट्रक्शन साइट पर विजिट करते हुए भी देखा गया है। उनके साथ अक्सर उनकी बेटी राहा और रणवीर की मां नीतू कपूर भी होती हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आलिया और रणवीर अपने इस नए घर में इसी साल दिवाली मनाने की प्लानिंग कर रहे हैं। रणवीर और आलिया के अलावा deepika padukone और ranveer singh भी अपने नए घर में शिफ्ट होने की तैयारी में हैं, जिसका कारण सितंबर 2024 में उनके घर में आने वाला नन्हा मेहमान है। जी हाँ, दीपिका और रणवीर अपने पहले बच्चे के वेलकम का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जिसका वेलकम वो अपने नए घर में करना चाहते हैं, जो shahrukh khan के घर मन्नत के नजदीक बांद्रा में एक शानदार सी फेसिंग अपार्टमेंट में होगा। इस जोड़ी के अलावा varun dhawan और नताशा दलाल ने भी रिसेंटली जून 2024 में अपनी बेटी का वेलकम किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये न्यू मॉम एंड डैड भी अपनी लाडली के साथ अपने नए घर में जाने की तैयारी कर रहे हैं। हालांकि शुरुआत में उन्होंने उसी अपार्टमेंट को किराए पर लेने का विचार किया जिसमें shraddha kapoor शिफ्ट होने वाली थी, लेकिन उस वक्त किसी कारण उनकी ये डील नहीं हो पाई थी, इसलिए अब वरुण नई प्रॉपर्टी सर्च कर रहे हैं। इन सब के अलावा स्त्री 2 की सफलता के बाद shraddha kapoor ने भी नए घर में शिफ्ट होने का फैसला किया है। जिस अपार्टमेंट के लिए varun dhawan और नताशा दलाल की डील फाइनल नहीं हो पाई थी, उस अपार्टमेंट में आकर श्रद्धा की प्रॉपर्टी सर्च कंप्लीट हो गई है। इसलिए श्रद्धा भी जल्दी मुंबई के जुहू के सी फेसिंग अपार्टमेंट में शिफ्ट होने की तैयारी में है। लेकिन फिलहाल इस अपार्टमेंट में hritik roshan रह रहे हैं, लेकिन जल्द ही वो इस अपार्टमेंट से शिफ्ट करके अपने नए घर में जाएंगे, जिसके बाद श्रद्धा यहाँ शिफ्ट होंगी। वैसे आपको बता दें कि इस टावर में akshay kumar और ट्विंकल खन्ना भी अपने ड्यूप्लेक्स अपार्टमेंट में रहते हैं। अब बात sonakshi sinha की, जो अपनी शादी के बाद अपने आलीशान बांद्रा वेस्ट अपार्टमेंट को बेचने के फैसले के बाद वापस से सुर्खियों में आ गई थी। इसी घर में sonakshi ने zaheer iqbal से शादी की थी और ये घर उन्होंने खुद की कमाई से खरीदा था, लेकिन शादी के जस्ट बाद इसके सेल होने की खबरों ने लोगों को बातें बनाने का मौका दे दिया है।
जबकि sonakshi ने इसी टावर में एक बड़ा अपार्टमेंट खरीदा है जिसे zaheer डेवलप करा रहे हैं। जल्दी ये कपल भी अपने नए घर में शिफ्ट होने की तैयारी में है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में जल्द हाजिर होंगे किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching Moongfali Talkies. You are always welcome to share your feedback and suggestions.